नमस्कार मित्रों, तो स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Gk Burner पर, और मैं हूं आपका मित्र रामपाल सिंह। तो आज मैं फिर से लेकर आया हूं RBSE class 10 का सामाजिक विज्ञान के 18 अप्रैल को होने वाले पेपर में आने वाले महत्वपूर्ण प्रश्न। चलिए शुरू करते हैं। तो इन प्रश्नों के मैं हल आपको साथ के साथ बताते जाऊंगा। <clears throat> तो फर्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ उनतीस का कांग्रेस अधिवेशन निम्न में से कहाँ हुआ था? ए है इलाहाबाद, बी है कलकत्ता, से है लाहौर और दे है मद्रास। तो इसका सही जवाब होगा से लाहौर। फिर सेकंड क्वेश्चन है, जर्मन बलूत किसका प्रतीक है? ए है आज़ादी का, बी है शांति की चाह का, से है एक नए युग का सूत्रपात, द है बहादुरी का। तो इसका सही आंसर होगा द बहादुरी का। फिर थर्ड क्वेश्चन है, ब्रेटन वुड सम्मेलन में किस संस्था की स्थापना की गई? ए है यूनिसेफ, बी है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, से है विश्व स्वास्थ्य संगठन, द है यूनेस्को। तो इसका सही जवाब होगा बी अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। फिर फोर्थ क्वेश्चन है, लौह अयस्क किस प्रकार का संसाधन है? ए है नवीकरण योग्य, बी है प्रवाह, से है जैव, द है अनवीकरण योग्य। इसका सही जवाब होगा द अनवीकरण योग्य। फिर फिर पांचवा क्वेश्चन है, इनमें से किस राज्य में मरुस्थलीय मृदा मुख्य रूप से पाई जाती है? ए है राजस्थान, बी जम्मू कश्मीर और से है महाराष्ट्र, दे झारखंड। तो इसका सही जवाब होगा ए राजस्थान। फिर छठा क्वेश्चन है, प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब हुई? ए है उन्नीस सौ चौहत्तर, बी है उन्नीस सौ तिहत्तर, से है उन्नीस सौ पचहत्तर, द है उन्नीस सौ छिहत्तर। तो इसका राइट जवाब होगा बी उन्नीस सौ तिहत्तर। फिर सातवां क्वेश्चन, श्रीलंका स्वतंत्र राष्ट्र कब बना? ए उन्नीस सौ अड़चास, बी उन्नीस सौ उनपचास, से उन्नीस सौ पचास, द उन्नीस सौ इक्यावन। तो इसका सही जवाब होगा ए उन्नीस सौ अड़चास। फिर आठवां क्वेश्चन है, केंद्र व राज्य के मध्य विधायी अधिकार को कितने हिस्सों में बांटा गया है? ए है दो, बी तीन, से चार, द पाँच। तो इसका सही जवाब होगा बी तीन। फिर नवा क्वेश्चन है, जब हम लैंगिक विभाजन की बात करते हैं तो हमारा अभिप्राय होता है ए स्त्री और पुरुष के बीच जैविक अंतर, बी समाज द्वारा स्त्री और पुरुष को दी गई असमान भूमिकाएं, से बालक और बालिकाओं की संख्या का अनुपात, दे लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं में महिलाओं का को मतदान का अधिकार नहीं मिलना। इसका सही जवाब होगा बी समाज द्वारा स्त्री और पुरुष को दी गई असमान भूमिकाएं।
फिर है दसवां क्वेश्चन, मध्य आयु वर्ग वाला देश है। ए संयुक्त राज्य अमेरिका, बे भारत, से चीन, दे जापान। तो इसका सही जवाब होगा बे भारत। <clears throat> फिर आता है ग्यारहवां क्वेश्चन, औद्योगिक क्षेत्र कहा जाता है। ए प्राथमिक क्षेत्र, बे द्वितीय क्षेत्र, से तृतीय क्षेत्र, दे चतुर्थ क्षेत्र। तो औद्योगिक क्षेत्र कहा जाता है द्वितीय क्षेत्र, बे इसका जवाब होगा सही। विभिन्न, फिर बारहवां क्वेश्चन है, विभिन्न देशों के बीच परस्पर संबंध और तीव्र की एकीकरण की प्रक्रिया है। तीव्र एकीकरण की प्रक्रिया है। ए है उदारीकरण, बे निजीकरण, से राष्ट्रीयकरण और दे वैश्वीकरण। तो इसका सही जवाब होगा वैश्वीकरण दे। फिर नेक्स्ट पार्ट में फर्स्ट क्वेश्चन है, अफ्रीका में रिंडरपेस्ट नामक बीमारी सबसे पहले 1880 के दशक के आखिरी सालों में दिखाई दी। फिर सेकंड है, भारत के कुल प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र पर वन स्थित है। तो चौबीस पॉइंट छप्पन परसेंट भौगोलिक क्षेत्र पर वन स्थित है। फिर थर्ड है, वर्ण व्यवस्था अन्य जाति समूहों के भेदभाव और उन्हें अपने से अलग मानने की धारणा पर आधारित है। फिर फोर्थ क्वेश्चन है, मानव विकास रिपोर्ट मानव विकास रिपोर्ट देशों की तुलना शैक्षिक स्तर, स्वास्थ्य स्थिति और प्रति व्यक्ति आय के आधार पर करती है। फिर पांचवा क्वेश्चन, किसी देश के भीतर किसी विशेष वर्ष में उत्पादित सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का मूल्य सकल घरेलू उत्पाद कहलाता है। फिर छठा क्वेश्चन है, बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा लिए गए निवेश को विदेशी निवेश कहते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, गिरमिटिया शब्द से आप क्या समझते हैं? तो इसका आंसर होगा विदेश, विदेशों को जाने वाले अनुबंध श्रमिकों को गिरमिटिया नाम से जाना जाता है। फिर सेकंड क्वेश्चन होगा, वीटो विशेषाधिकार किसे कहते हैं? तो इसका जवाब होगा वीटो विशेषाधिकार वह अधिकार है जिसके सहारे एक ही सदस्य की असहमति के किसी प्रस्ताव में निरस्त करने का आधार बन जाती है। फिर थर्ड क्वेश्चन, ये कथन किसका है? जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाता है। तो ये कथन है मेटरनिक का। फिर चौथा क्वेश्चन है, बाढ़ नियंत्रण हेतु कोई उपाय सुझाइए। तो इसका उत्तर होगा बांधों का निर्माण करना, बांधों का निर्माण। पांचवा क्वेश्चन, भारत के उत्तरी पूर्वी राज्यों में कर्तन दहन कृषि को क्या कहा जाता है? तो इसका आंसर होगा जूमिंग कृषि। फिर छठा क्वेश्चन, किसी एक रेशे वाले फसल का नाम बताइए। तो वह कपास। सातवां क्वेश्चन, बेल्जियम ने 1970 से 1973 के बीच कुल कितने संशोधन किए? तो इसका आंसर होगा चार संशोधन।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, सत्ता के विकेंद्रीकरण से क्या आशय है? इसका आंसर होगा जब केंद्र और राज्य से शक्तियां लेकर सरकार स्थानीय सरकारों को दी जाती है तो इसे सत्ता का विकेंद्रीकरण कहते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, कार्लोस स्मिथ और नॉर्मन तीनों में एक क्या समानता थी? तो इसका आंसर होगा कार्लोस स्मिथ और नॉर्मन तीनों नस्ल आधारित भेदभाव के विरुद्ध थे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवीनीकरण साधन तथा गैर नवीनीकरण साधन का एक उदाहरण दीजिए। तो नवीनीकरण साधन हो गए वन, गैर नवीनीकरण साधन है खनिज तेल। फिर अगला क्वेश्चन, अतिरिक्त रोजगार के सृजन का कोई एक उपाय सुझाइए। तो इसका आंसर होगा कई खेतों की सिंचाई, एक नए बांध का निर्माण करना। फिर अगला क्वेश्चन, वैश्वीकरण की प्रक्रिया को उत्प्रेरित करने वाला मुख्य कारक कौन सा है? तो वो है प्रौद्योगिकी। अब जो आने वाले क्वेश्चन है उन सब के आंसर मैं पीडीएफ के माध्यम से आपको दे दूंगा और उसकी पीडीएफ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक बना के डाल दी जाएगी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेपोलियन संहिता की विशेषताएं लिखिए। और ये अथवा में क्वेश्चन है तो इसका एक और है, जालवेराइन संघ की विशेषताएं लिखिए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपके अनुसार पानी के संरक्षण और प्रबंधन में बांध किस प्रकार मदद करते हैं? नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाढ़ से बचाव के लिए कोई तीन उपाय सुझाइए। और एक और नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपके अनुसार सांप्रदायिक सांप्रदायिकता कैसे एक चुनौती है? कोई तीन तर्क लिखिए। नेक्स्ट है, जातिगत असमानता दूर करने के लिए अपने तीन सुझाव लिखिए। फिर नेक्स्ट है, आप कैसे कह सकते हैं कि मुद्रा आवश्यकताओं के दौर सहयोग की जरूरत को ख़त्म कर देती है और अपनी ओर से उदाहरण देकर समझाइए। नेक्स्ट है, अपने तर्कों से सिद्ध कीजिए कि स्वयं सहायता समूह ग्रामीण क्षेत्र के गरीबों को संगठित करने में मदद करते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय आंदोलन में महात्मा गांधी के योगदान का वर्णन कीजिए। नेक्स्ट है, सविनय अवज्ञा आंदोलन का वर्णन कीजिए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेपाल में लोकतंत्र के लिए दूसरा आंदोलन के विभिन्न चरणों को स्पष्ट कीजिए। फिर नेक्स्ट है, आंदोलनकारी समूह क्या होते हैं, इसके प्रकारों को बताइए। फिर अगला जो क्वेश्चन है लास्ट वाला, इस इसके अंदर आपको मानचित्र के अंदर जो दिए होंगे पॉइंट उनको अंकित करना है। तो ए है रावतभाटा, बी है नासिक, से नेवेली, दे तलचर। और इसमें भी अथवा में क्वेश्चन आएगा।
तो इसमें फर्स्ट है एक गया, बे मारगांव, से नेल्लोर, दे अजमेर। तो ये था आपका टेंथ सोशल साइंस का पेपर। इसका उसमें आने वाले महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि मैंने बता दिए आपको। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना और अपने मित्रों के साथ शेयर ज़रूर करना।